हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूँगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के मार्केट analysis के ऊपर, यानी कि कल के मार्केट सेशन के लिए मैंने जो जो stocks फाइंड करके रखे वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, उसकी इन डिटेल मैं analysis आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, साथ में ही निफ्टी और BankNifty के व्यूज भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम analysis को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर stocks की analysis देख लेते हैं, उसके बाद में हम निफ्टी BankNifty के analysis देख लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने नेशनल एल्यूमिनियम का सिलेक्ट किया है। पूरा डिटेल analysis आपको यहाँ पर से बता देता हूँ। अगर हम यहाँ पर से फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको यहाँ पर से दिखाई देगा प्राइस जो है वो अपने प्रीवियस हाई पे पहुँच चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लेने के बाद में प्राइस ने यहाँ पर से बहुत ही अच्छा सा फॉल दिखाया और वन आवर के टाइम फ्रेम में या फिर 15 मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ पर बहुत ही अच्छा रिवर्सल पैटर्न बन रहा है, जो कि हमें बता रहा है कि यहाँ पर से प्राइस फॉल हो सकती है। अपनी ये जो डाउन साइड की ट्रेंड लाइन है यहाँ तक प्राइस जो है वो फॉल कर सकती है। ठीक है ना, तो इसी वजह से यहाँ पर बहुत ही अच्छा इंट्राडे ट्रेड बन रहा है। किस तरीके से यहाँ पर मैं ट्रेड लूंगा, अगर यहाँ पर से हम वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो क्लियरली आप यहाँ पर एक पैटर्न देख सकते हैं, इसे हम हेड एंड शोल्डर पैटर्न बोलते हैं, एक बियरिश पैटर्न है। ठीक है ना, लास्ट कैंडल ने यहाँ पर ब्रेकआउट भी कर दिया है। सिंपल सा हमें यहाँ पर आज के दिन का लो मार्क करना है और अगर प्राइस इसको ब्रेक करता है तो कोई भी पुल बैक देख कर यहाँ पर से हम बहुत ही अच्छे से शॉर्ट की एंट्री ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर से हम नेक्स्ट स्टॉक पे चलेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा हिंदाल्को। हिंदाल्को में भी बहुत ही अच्छा और सिंपल स्ट्रक्चर बन रहा है। यहाँ पर से सबसे पहले हम यहाँ पर फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे और यहाँ पर जब प्राइस अपने प्रीवियस हाई पर, मतलब यहाँ पर पहुँच चुकी थी, तभी हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर आ सकता है, क्योंकि निफ्टी मेटल भी उस समय रेजिस्टेंस पर था। ठीक है ना, और उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा सा फॉल आया। फॉल के बाद में प्राइस ने रिकवर किया और यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा रिवर्सल पैटर्न बन रहा है। थोड़ा सा अगर हम वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप सिंपल सा देख सकते हो कि प्राइस अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे गया, उसके बाद में ब्रेकडाउन हुआ और ब्रेकडाउन के बाद में भी छोटा सा फॉल आया। और यहाँ पर अगर हम फिबोनाची भी लगाएँगे टॉप से लेके बॉटम तक, तो प्राइस यहाँ पर रिट्रेसमेंट ले रही थी। रिट्रेसमेंट कहाँ तक? एक्यूरेटली 0.618 तक ये रिट्रेसमेंट हुआ। और सिंपल सा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राइस जो है यहाँ पर राइजिंग वेज पैटर्न बना रही है। अभी इसी राइजिंग वेज पैटर्न को हम यहाँ पर ट्रेड करने वाले हैं। अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकडाउन करता है तो कोई भी पुल बैक देख कर यहाँ पर से बहुत ही अच्छी शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ले सकती है। यहाँ पर सिंपल सा एक इंपल्स मूव, इंपल्स मूव के बाद में करेक्शन, करेक्शन के बाद में और एक इंपल्स मूव, इस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर से नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा अमर राजा बैटरीज। अगर आपने कल के analysis का वीडियो देखा होगा तो हमने एक्साइड इंडस्ट्रीज के साथ में अमर राजा बैटरीज का भी analysis डिस्कस किया था। और सिंपल से वहाँ पर हमने डिस्कस क्या किया था कि प्राइस जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट की ट्रेंड लाइन ब्रेक कर रहा है, उसका रीटेस्ट कर रहा है। सिमिलरली ये वाली जो ट्रेंड लाइन है ये यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम कर रही है और अगर यहाँ पर हम टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची लगाएंगे, यहाँ पर से लेके यहाँ तक अगर फिबोनाची लगाएंगे तो प्राइस एक्यूरेटली 0.618 पर पहुंच चुका है, ठीक है ना। इसी वजह से यहाँ पर से हमें फॉल दिखाई दे सकता है और यही सेम स्ट्रक्चर हमें एक्साइड इंडस्ट्रीज में देखने को मिला था। वहां पर बहुत ही अच्छा ट्रेड सेटअप बना और वहां पर से बहुत ही अच्छा फॉल मिला, पर आज हमें अमर राजा बैटरीज में कोई भी फॉल देखने को नहीं मिला, पर कल हमें यहाँ पर से बहुत ही अच्छा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। किस तरीके से मैं ट्रेड करने का ट्राई करूंगा, सिंपल सा अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो कल हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बन रहा है, पर अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर first top, second top, third top, मतलब ये यहाँ पर ट्रिपल टॉप पैटर्न बना रहा है और आज के दिन में यहाँ पर इसने डाउन साइड में ब्रेकडाउन भी कर दिया है। इसी वजह से इसी तरीके से ये डाउन साइड में फॉल हो सकता है। सिंपल सा हमें यहाँ पर ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट का स्ट्रक्चर देखना है और यहाँ पर से शॉर्ट का ट्रेड लेना है। बहुत ही सिंपल एंड क्लियर स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है। अगर यहाँ पर से हम नेक्स्ट स्टॉक पे चलेंगे तो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा कोटक बैंक। कोटक बैंक में भी बहुत ही सिमिलर स्ट्रक्चर बन रहा है। अगर हम यहाँ पर से फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप सिंपल सा देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी डाउन ट्रेंड लाइन है। प्राइस हर बार क्या कर रहा है आप यहाँ पर भी देख सकते हो। अगर हम टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची लगाएंगे तो प्राइस यहाँ पर 0.618 तक करेक्शन ले रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर फॉल कर रहा है। सिमिलरली अगर हम यहाँ पर प्रीवियसली भी अगर फिबोनाची लगाएंगे प्रीवियस स्विंग को, तो अगर हम टॉप से लेके बॉटम तक खींचेंगे तो प्राइस यहाँ पर भी 0.618 पे आ रहा है, यहाँ पर से भी प्राइस को रिजेक्शन मिल रहा है। इस तरीके के कैंडल्स देखकर आपको पता चल रहा होगा और हमारे कंफर्मेशन के लिए ये ट्रेंड लाइन भी यहाँ पर है। इसी वजह से यहाँ पर से बहुत ही अच्छा शॉर्ट का ट्रेड बन सकता है, ठीक है ना। किस तरीके से यहाँ पर मैं ट्रेड करने का ट्राई करूंगा, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो क्लियरली आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से यम पैटर्न बना रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर एक लोअर हाई भी बन चुका है, इसी वजह से ये यहाँ पर से हमें बता रहा है कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर बढ़ रहा है। इसी वजह से अगर ये नेकलाइन कल हमें ब्रेकडाउन मिलती है, यहाँ पर से कोई भी पुल बैक मिलता है, तो यहाँ पर से हम बहुत ही अच्छी शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं कोटक बैंक में। बहुत ही सिंपल analysis है। अभी यहाँ पर से सीधा हम निफ्टी और बैंक निफ्टी की तरफ चलेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर बैंक निफ्टी के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। तो बैंक निफ्टी में हमने कल डिस्कस क्या किया हुआ था कि प्राइस सिंपल सा आप यहाँ पर देख सकते हो कि डबल टॉप पैटर्न बना रही है और अगर ये नेकलाइन ब्रेकडाउन कर देगी तो यहाँ पर से हम शॉर्ट के ट्रेड्स ले सकते हैं। टारगेट मैंने ये बोला था, पर यहां तक प्राइस आई नहीं। अभी ये टारगेट मैंने किस बेसिस पे बोला था, सिंपल सा अगर मैं यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची को खींचूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा 0.618 का रेशियो आ रहा है और प्राइस ने सपोर्ट आज यहाँ पर कहां पर लिया, 0.5 पर, मतलब 0.5 भी इतना इंपॉर्टेंट रेशियो होता है, पर मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा डबल टॉप पैटर्न भी बन रहा है। ये जो ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन है ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, इसका भी ये ब्रेकडाउन हो रहा है। इसी वजह से हमें सिंपल सा 0.618 तक एक रैली देखने को मिल सकती है। पर आज यहाँ पर एक्सपायरी होने के कारण इतनी अच्छी मूवमेंट हमें बैंक निफ्टी में देखने को नहीं मिली और हम कह सकते हैं कि यहाँ पर से बहुत ही अच्छा फॉल भी नहीं मिला, पर एटलीस्ट आपने कुछ तो प्रॉफिट यहाँ पर से बनाया होगा, ठीक है ना। अभी कल का यहाँ पर से प्लान क्या होगा, अभी सिंपल सा देख सकते हो, प्राइस ने यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बनाया है, ब्रेकडाउन कर दिया है, रिटेस्ट कर दिया है, यहाँ पर से फॉल हो गया है। अभी देखना है सिर्फ कि मार्केट कल किस तरीके से ओपन करता है। अगर गैप डाउन ओपन करता है तो मैंने जो दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स बताए थे, फर्स्ट सपोर्ट ये, सेकंड सपोर्ट ये, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का यहाँ पर काम करने वाला है। और अगर ये दो सपोर्ट्स ब्रेक कर देता है तो सीधा प्रीवियस लो पर प्राइस पहुंच जाएगी, ये मेरा थर्ड सपोर्ट रहेगा, ठीक है ना। और यहाँ पर मैं ट्रेड किस तरीके से करने का ट्राई करूंगा, अगर थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता दूं तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से फॉलिंग चैनल पैटर्न बन रहा है। अगर इस लो को हम कनेक्ट करेंगे और ऊपर इस वाले हाइज को कनेक्ट करेंगे, ये फेक ब्रेकआउट मान लेते हैं हम। तो सिंपल सा आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये रेजिस्टेंस लाइन यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, सिमिलरली यहाँ पर देख लीजिए और आज यहाँ पर भी देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। इसी वजह से थोड़ा सा अगर मार्केट गैप अप खुलता है या फिर यहीं पर कहीं पर गैप अप खुल के निगेटिव कैंडल बनाता है तो यहाँ पर से शॉर्ट करने की बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। टारगेट मेरा फर्स्ट टारगेट ये रहेगा, सेकंड टारगेट ये रहेगा और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के काम करने वाले। ये फर्स्ट जो लेवल है वो मैंने आपको ड्रॉ करके बताया, ये 0.618 का फिबोनाची का लेवल है। सेकंड सपोर्ट ये मार्केट प्रोफाइल का लेवल है, थर्ड ये स्ट्रक्चरल सपोर्ट है, ठीक है। अभी यहाँ पर से निफ्टी के चार्ट के ऊपर चलते हैं। निफ्टी में बहुत ही इंटरेस्टिंग analysis बन रहा है। मैंने निफ्टी में बोला था कि अगर ये जो तीन लाइन है इसके बीच में मार्केट अगर खुलता है तो हमें यहाँ पर निफ्टी में ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि एक्सपायरी है और, और इसी के बीच में मार्केट फंसा रहेगा, इसी वजह से। अभी यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पैटर्न बन रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है। और अगर मार्केट कल गैप डाउन खुलता है या फिर रेंज में ओपन होके यहाँ पर से ये वाली जो पर्पल कलर की लाइन है आपके लिए यहाँ पर मेंशन भी कर देता हूँ, ये लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो सिंपल सा मैं यहाँ पर से डाउन साइड का फर्स्ट टारगेट रहेगा ये ब्लैक कलर की जो हमारी ट्रेंड लाइन है ये, उसके बाद में सेकेंड टारगेट ये, थर्ड टारगेट ये, ये तीनों भी लेवल्स आपके लिए यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। ये तीनों भी लेवल्स यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट लेवल जो है वो ट्रेंड लाइन का लेवल है, सेकेंड लेवल यहाँ पर फिबोनाची का लेवल है। अगर मैं यहाँ पर सिंपल सा बॉटम से टॉप तक अगर फिबोनाची को खींचूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.618 का रेशियो है। और ये वाला जो लेवल है 17,015 का, ये वाला जो लेवल है ये हमारा मार्केट प्रोफाइल का लेवल है, ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। ये तीन इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स होने वाले। अगर ये head and shoulder down side में ब्रेक करता है, अगर इसी के बीच में खुलता है, ये इसी के बीच में फंसा रहेगा। फिर जब ये ब्लैक कलर की आप यहाँ पर देख सकते हो कि डाउन ट्रेंड लाइन है, इसका प्राइस ब्रेकआउट कर देगा, तब हमें यहाँ पर से बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स मिल सकते हैं। अदरवाइज शॉर्ट के ट्रेड्स किस तरीके से लेना है वो मैंने आपको बता दिया। अगर मार्केट इसी के बीच में फंसा रहेगा तो बहुत ही अच्छे ट्रेड्स हमें इंट्राडे में नहीं मिल सकते। ठीक है, तो ये है मेरी निफ्टी और बैंक निफ्टी की analysis और मेरे फोर stocks. होप आपको पूरी analysis समझ में आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ, trading कम्युनिटी के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.